बुड आप्टनोन नमस्कार विद्यार्थी मित्रों धोरन च विशाई कुज राती तो कुज राती मां आपने विद्यार्थी मित्रों बे पार्ट पुरा थाई गया छे एनू रिविजन करावी दिदू छे औने आपने निर्बन पन बे लखावी दिदा छे औने व्याकरन पड़ में तमने लखावी दिदु आजे आपने पार तन दिरीदल जी एक बोध कथा छे इस पार आपने आगार ना वीडियो मा आपने पार समझयाने पार पार मा एक मूर्ती ये मूर्ती विशे में तमने अईया सुन्धी आपने मूर्ती नी वात विशे तमने समझावी दितू हाथो आजे हो फरी थी त्यानू रिवी जंकरा विदाउचू के मूर्ती के एक मानस एक वकत के पोताना गाम्मा बनी रहेला नवा मंदीनू निर्मांकारिय चोवा गयो हाथो एकले के गाम्मा नव मंदीर बनवानों हाथो एकले के ए मानस ए मंदीनू निर्मांकारिय चोवा माटे गयो परन्तो ये कोई जानकार न तो बस एमर जोवा गयो तिया जहिने एने जोईू तो एक सिल्पी खूबज एका गरता एका गरता एकले के खूबज द्यान्थी आरस पहार ना पत्थर माँची भगवानी मूर्ती गड़ी रहो एक मूर्ती खूबज एका ग्रता थी एक खूबज ध्यान थी एक चीत थी आ मूर्ती आरस पार्णा पत्थरों मा थी वगवानी मूर्ती गड़ी रहो ह 하는데 पेला मानस ने यहां काम मा रहस पड़ी गड़ी जिय एक मानस मंदीर निर्माण कारिए जोबागयो है तो एक मानस ने एमा रहस पड़ी गड़ी ये सिल्पी नी बाजु माज बेसी गयो एटले के सिल्पी जे मूर्थी बनावतो हो तो येनी बाजु माज बेसी गयो अच्चानक जे एनो ध्यान बाजु माँ पड़ेली एवी जे एक अन्य मूर्थी पर पड़ियो एटले के जे मूर्थी नो काम करी रहो तो एनी साथे तमें जोई सकोचो चित्रमा एवी बीजी मूर्थी पन तमने देखाती हसे तो आ मानस नो ध्यान आ बीजी मूर्थी उपर गईू पची एटले के एने नवाई लागी एटले के आर्चरिय थाओ एने सिल्पी ने पूछू, मंदीर मा एक सर्खी आ बेहें मुर्तियों नी जरूर छे, एटले के बनने मुर्तियों सर्खी जो, हती एटले पेलो मानसु कहे छे, के मंदीर मा बेहें सर्खी मुर्तियों नी जरूर हती, ना सिल्पी ए जवाब, आवी एककज मुर्तियों जरूर आपने मंदिर मा पना माताजी भगवार ना फोटा होई तो अलग अलग माताजी भगवार ना फोटा होई पर एक कज माताजी ना फोटा आपने राखे ने तो आ सिल्पी कहे छे के आ मंदिर मा आभीज बे मुर्तियों मुखवानी छे पेला माना से सिल्पी जबाब आप्यों के ना आभी तो एककज मुर्तिनी जरूर छे परन्तो आ बीजी मुर्ति मा थोरू नुखसान थवा थी छेली गडि यहनू काम परतु मुखवू पर एकले के बीजी में चे मुर्ति बनावी चे एमा थोरू नुखसान था यू एकले के तो आ मुर्ति परती मुखी और बीजी मुर्ति बनावाना काम मा लागी गया पेला मानस से उपा थाईने परती मुकायली मूर्ती ने चारे तरब थी तपासी जोई एटले के आ मानस पेली मूर्ती ने परती मूकी अने जे बाजु मानने मूर्ती हती ते जोबा गयो आ मानस से चारे बाजु थी चारे तरब थी मुर्ती तपासी जोई परनतो तेने क्या नुकसान लाग्यू नाई एनने आचरीय साथे सिल्पी ने फरी थी पूच्छु आच्चरीय एटले सु तसे विद्यार्थी मूतरो नवाई एटले के तेने नवाई साथे सिल्पी पुछियो के आ मुर्थी मा मने तो कोई जुनुक्सान देखा तू नथी तमने आमा कई जग्याई नुक्सान देखा तू नथी तमने कई जग्याई नुक्सान देखा तू नथी तो तमने कई जग्याई नुक्सान देखा तू नथी तो तमने कई जग्याई नुक्सान सब्सक्रा मानस ने फरीवार द्यान थी चो येटले कि आ मानस है तो फरीवार चारे बाजु थी मूर्ती तप आसे पन त्याने आ सिल्पी कारे कई ये नानो गसर को कसे देखायो नई येने सिल्पी ने पूछियो तमे आ मूर्ती नी स्थापना कई जग्या है करवाना छो येटले ये मा तो ये मूलती नियजे थी ध्यान थी आपने निरिक्सन करिये तो जो आपने खबर पड़े दूर थी जो ये तो कदा चेना मा कई खामी रही गई हो तो आपने ख्याल आवे नहीं एटले कि आज सिल्पी का जुड़ी जे ब्यस्वा आवेलो मानस बुछे छे कि तमे आ मूलती कही जग्या ये स्थापना करवाना चो पेला 20 फुट उंचा स्थांब उपर स्थांबनो अर्थ शे थांबला उपर एटले आई मानस कहे चे कि मूवी स्थांबला उपर करवानो चो शिल्पी जवाब आपे एटले कि आ सिल्पी का जवाब आपे पेला मानस ने आच्चर यानो पाण नरयो पेला मानस ने नवाई लागी एना थी केवाई गईू मला मानस के जो 20 फूट उन्चा थामला उपरा मूर्ती बनावा नी सापना करवा मा आवे एमाई आचले नानकडी मूर्ती तो एनो दूर्थी जोनार मानस ने नानो गसर को क्याई देखा आई नई एटले के आ नानकडी मूर्ती नी स्थापना एटले बदे उन्चीच करवानी हुआ तो आवी खोटी मेन सु करवानी त्या वड़ी कोण चोवानुचे एटले के आ मानस करे चे देखा वानो नती तो तम्या खोटी मेन सु काम करो चो एटले के आ मानस नो केवानो बवार्थ आहे तो सिल्पी ये तरत ज़ पोता नु काम अटकावी अने ये मानस सामे जोई एटले के सिल्पी जे मुल्ती नु काम करतो हो तो ए काम तरत तेने अटकावी दिदू अने पेला मानस सामे जोई पच्छी हसी ने बोल्यो भाई बाई, बीजु कोई आ वाद जाने के न जाने, मने एनी खबर नथी, परन्तु हुँ अने मारो बगवान तो आ जानी, छी, एटले के तमें एम कहो जो, के आ मूर्ती नी, एटले के आ मूर्ती नो नानो गसर को कोई जोवानो, नथी, दरेक मानस पोताना क्राम पति ए वफाद होई, छी, एटले के आम सिल्पीकार छे, के हुँ जोव के ना जो, पर मारे भगवान नो तो डर छे, ते के मारो भगवान तो आ जाने उच्छे, अपने इम लागतु हो, के आपने खोट फो कारिय करता हो, तो कोई जोव जोदु नाथी, पर उपर वाडो आपनों भगवा तो आमा विद्यार्थी मित्रों बेमुद्दा पेला चे पेलो चे मूर्ती तो आ मूर्ती विशे में अगोपन समझावी दिदू हो तो आजे पन आपने खरी थी यहनू रिविजन करावी दिदू तो दरेक ने आ मुद्दाओ याद रही जसे अवे आपने एमा बे स्वा मुल्याकन स्वानो अर्शू तसे पोत्ते मुल्याकन करवू स्वा अध्यार्थी आपने पुस्तक मा पाट समझी गया पची यम्मे सा स्वाध्याई आवे छे तो स्वाध्याई नो अर्शू तसे स्वाध्यान चाते अध्यान करवू। टीचर पार्ट चलाई दे आने लेशन स्वाध्याई तमने गरे थी ओंवर्क मा आपे छे स्वनों अर्थ से पोते मुल्यांकन एटले परिक्सा कसोटी पोतेज पोतानों मुल्यांकन करवू तो या सरस्मजानी आपने वाद समझे के परदेशनी वाद चे परदेश एटले के विदेशनी वाद चे त्या एक स्टोर मा एक युवक दाखल थो दुकान दारे साथे नम्रत आथी वाद करीने तेने पबलिक फोन वापरवाने मंचुरी मागे एक दुकान दार साथे तेने खूब जी नम्रत आथी औने प्रेम्थी वाद करी औने तेमले ना दुकान मा जी पबलिक फोन हो एक पबलिक फोन एक सार्वाजनी फोन एक एक फोन करवाने मंचुरी मागे दुकान दार हाब पाड़े युवक ना हाथ खराब अतले एक स्पिकर उपर फोन उपर वाथो करतो अतले कि युवक जी आरे फोन उपर वाथो करवा जाए छे तेना हाथ खराब छे तेती तेसु करे छे कि स्पिकर उपर फोन राखी वाथो करे छे अन्य कोई ग्राहक ए समये स्टोर मा आचन नो होवा थी दुकान दार एनी वाद द्यान थी सांपरतो हो एतले कि अन्य कोई ग्राहक ए समये स्टोर मा आचन नो हर्चु तसे दुकान एतले कि ए समये ज्यारे आ युवक दुकान मा आवयो और तेना हाच सारा न हतला तेथी ते स्पिकर उपर फ़ौन उपर वादो करी रही पन दुकान दार पास ए वखते कोई ग्राहक न है तुआ दुकान दार एनी वाद द्यान थी सांपरतो हो एतले कि शेड़े कोई स्त्री वाद करी रही अती एकले के साम्मी वाड़ू व्यक्ति कुई स्त्री अतु यूवके कहीू मेडम तम्मे मने क्या तमारे तिया लोंक आफानू काम आपी सको खरा एकले ते सु कहे छे मेडम जो तम्मे मने तमारे तिया लोंक आफानू काम आपी सको छो सामे सेडे थी स्त्रीय जवाब आप एटले सामे व्यक्ति कौन चे स्त्री चे ते जवाब आपे छे नई बाई लोण काफ़ा माटे में मानस राखी लिदेलो चे एटले स्त्री सु कही चे के लोण काफ़ा माटे में एक मानस राखी लिदेलो चे युवक बोलो मेडम अतारे तमारे त्या राखेल मानस ते जे पगार आपता हो एना करता अर्धा पगार थी जोलो और कापीस एटले के अतारे तम्मी जे तमारी दुकाल मा मानस राखे छे एना अर्धा पगार मा जो एनू लोण काफ़ा नू काम करी आपीस आगण आपने जोई ए सामे छेडे थी स्तिरिये कहिऊ ना बाई हाल लोण काफ़ा नू काम जे मानस करे छे तेनी मानने को यज फर्याद नथी एले के हाल मारी पासी जे मानस छे एनने ए सरसर च काम करी छे लोण काफ़ा नू अने एनी कोई फर्याद पढ न थी युवक ए आप इस एना माते हुँ कई एक्स्ट्रा पगारवताराने रकम वगर एकले के एना माते हुँ तमारी जोडे कोई वधारानों पगार पन लई नैं पेली स्त्री ए जवाब आ प्योण ना भाई आबार एकले पेली स्त्री तरत च पेला चोकराने ना पाड़े छे के आबार हाल अमारी पासी मानस छे मने हमना विजी कोई व्यक्तिनी चलूर नथी एकले के अतारे मारी दुकाल मा अने मने कोई विजा व्यक्तिनी चलूर नथी मे रोकेला मानस थी मने पूरो संतोस छे एकले के में जे मानस ने राख्यों छे ए मानस थी मने पूरो संतोस छे आटली वादचीत पूरी करी ने खुस-खुसाल चेरे ए युग ए फॉननु स्पिकर बंद करूँ एटले के आटली वाचीत कर्याट पछी खूस-खूसाल चेहरे एटले के पोता ना चेहरा उपर आणन्द आवी पर बंद करें चे तो विद्यार्थी मित्रों तमें आप पाठ वांता तमने खबर पर से कि आ मारस कोन तो आ मारस ए जतों के जे पेली यूती ना आथिनीचे नों काफानू काम करें छता पन तेने कोते के ओं काम करें छे एनों मुन्याकन करवा माठे के सामे बीजी दुकान माझे और फोन करें छे तें जानवा मागे छे के ओंगे काम करू छुँँँँँ यूती बाई आपार मने हमना बीजी कोई व्यक्तिनी जरूर नथी मेर ओकेला मानस्ती मने पूरो संतोस छे आटली वाचीत पूरी करी ने खुश-खुशाल चेरे ए युवके फॉर्णू स्पिकर बंद कर्यू दुकांदारे फरी एक वार आपार मानी ने ए जवानी तयारी करतो हो दुकांदारने फ़री एक वार आपार मानी ने दुकांदारे तेरे फॉर्णू मा वाचीत कर्यूरा माना दी दी ए जवाचीत पुरी करी खुश-खुशाल चेरे ए युवके फॉर्णू स्पिकर बंद करू एटले आ वेक्ति ने जे युगके पौन करें हतो ए वेक्ति पोतिश पोत्थानों मुल्यांकन करियो हतो और ए मुल्यांकन मा सामे मारी वेक्ति कहिऊ ए मेडमे कहिऊ कि मारे लोंकाप्पा वालों कोई मानस चोल तो हाल मारी गजे मानस काम करें छे एना काम थी हु संतोस बले आने लाला चापी केहु गण्डी आजू माजूना रस्तो तमने साप करी दैस अने एना थी वदारे पगार result पगारम काम करीज तो पनास तरी ये ना पाड़ी दिदी एटले के तरत जि आ युवाक ने संतोस ठयो ते मने मारा राखेला मानस ती पूरे-पूरो संतोस छे आपने कोल पन वेटि ने काम आपी हो हो दोस्त आपने सारू काम करी हो तो आपने संतोस कारग थाए एटले के मारी साथे जे वेट्ती काम करे छे ते एना ते मने पूरे पूरो संतोस छे एटले के मने पूरे पूरो सयोग मडे छे आटली वाचीत पूरी करे खूस-कुसाल चे रे एटले के तेने पूताना आज काम ना वखान साभरी औने पूताना काम न साम्विर सामृनी वेट्ती पंन संतोस Pac एटलो सांभरी औने आ युवक ना चेरा ऊपर आना नावी गईो ते खूस-कुसाल थाई गईो दुकान दारे फरी एक वार आबार मानी ने ए जवानी तयारी करतो हतो एज वखत ए दुकान दारे एनी पासे बोलावे एटले के ते खुश-खुशाल आटलू साम्बणी अने ए दुकान वारानों आबार मानी त्याथी जवानूज करतो हतो एतला मा जे दूकान वाला मानस से एने बोलावे एने बदी वाद ची सामपड़ी ए पन खूस थाई गई एतले के एने जे सामपड़ी वेक्तिवी साथे जे वाद करी हती ए सामपड़ी ए मानस पन खूस थाई पेली स्त्रीये काम आफ़ाली ना पाड़ी छता युवक ना चेरा पर निरासानी कोई रेखान नोती ए जराये उदास पर नतो थोये टुक मा एनी एक खुमारी जेनिस परसी गई एटले के या दुकान वाडो मानस विचारे छे युवक पासे आवयो एकले दुकान दारे कहिऊ युवक पेली स्तिरी एकाम आफ़ानी ना पाड़ी छता पन तो खुश रही सक्यों ए वाट मने खुबस परसी गई युवक पेली स्तिरी एकाम आफ़ानी ना पाड़ी छता पन तो खुश रही सक्यों ए वाट मने खुबस परसी गई एकले के मारा रदेने भावी गई एने बले ना पाड़ी परन तुम हूँ तो काम आफ़ा तयार चू बोल मारे तिया काम करीज़ एकले के तने बले यूतिये ना पाड़ी पन हूँ तने काम आफ़ा माटे तयार चू बोल तुम मारे तिया काम करी आपिस पेला यूवा के हस्ता हस्ता ना पाड़ी येटले के या यूवा के तेने हस्ता हस्ता ना पाड़ी दुकान दारने अंतियत नवाई लागी येटले के आचर्य थो के अत्यार सुन्दी तो ते पोड मा पेली यूवदी ने तिया काम आप्पानी आजी जी करतो हो तो अन्ने अत्तारे मने ना पाड़ी चेट पं येञे कहीू पन दिकरा हम ना तो तु पेली स्री ने काम माटे रिस्ट सन्नी आजी जी करतो तो आजी जी उतले के वी नंती करी रहे होतो काम नतु जोईतु तो पच्छी आओ एवुसा माटे करतो होतो एकले केचो तारे काम नतु जोईतु तो दो तो तो युव सा माटे करतो होतो युवा खस्ता हस्ता बोल्यो नहीं सर गूच ए मेडम ने तिया काम करुचु एतो मारू काम केऊ छे ए तपच्छन माटे जमी एमने फोन करेलो जेथे काम करीने मारा काम मंगे मने ख्याल आवे एकले युवा खस्ता आस्ता कहे चे के सरे हूँ नथी ए मेडम नी त्या हूँच काम करूछू मारू काम केऊच ए तपास्वा माटेज में तेमने फोन करेल जेथे मारा काम मंगे मने ख्याल आवे जे थी हुँ मारू काम केऊ करू छू एनो मने ख्याल आवे दुकांदार ने एक निर्दो स्मीत आपी ने विदाई करी एटले के दुकांदार ने पण एक धिमु हास्ति आपी ने ते विदाई थयो दुकांदार पण एने जोतो एने जता जोई रहे लो एटले के दुकांद ईला कंड के पुल्ग कान कर ए करिए रहें कि बीर्द्री के ट्ली दिरीदर एपाठ आपने समझाव्यों दिदो आजे फरीतिपन एपाठ नों में तमने रिवीचं करावी दिदू तो विद्यार्थी मित्रों दरेक विद्यार्थी मित्रों एपाठ नों वांचं करवानू छे आगणना लेक्चर मां आपने पाठ नों स्वात्ये सोल करावी स बाई, आपार